दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार हमारे चैनल पे। आइए आज मैं आपको NPS में कंट्रीब्यूशन कैसे करें इसके बारे में मैं आज आपको सब कुछ बताने वाला हूं और बहुत इजी लैंग्वेज में आपको सब कुछ समझ में आएगा। देखिए, गूगल प्ले स्टोर पे जाके जैसे ही आपने NPS आपने लिखा ना NPS by Protean NSDL e government, अपने आप वो आ जाएगा। आप NPS डालेंगे ये ऐप आपको ऐसे ही आ जाएगा। ठीक है, देखिए मैं यहाँ पे जाके NPS सर्च कर रहा हूँ। मैंने सर्च किया, अपने आप ही आ गया NSDL e governance का ऐप आ गया। मुझे इस ऐप को ओपन कर लेना है। ये यहाँ पे ऐप भी ओपन हो गया है। ठीक है, और अब मैं आपको इसके डिटेल्स के बारे में सब कुछ बता देता हूँ। बहुत ही ईजी टू ऑपरेट ऐप है। आपको ये देखना हो कि आपके पास NPS में फ़ंड कितना है, आपने क्या-क्या स्कीम्स में पार्टिसिपेट किया हुआ है, टायर वन अकाउंट में कितना है, टायर टू अकाउंट में कितना है, आप सब कुछ इसी ऐप से देख सकते हैं बहुत ईजिली। लॉगिन करने का प्रोसेस भी बहुत सिंपल है। आप लॉगिन वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लीजिए। परमानेंट रिटायरमेंट अकाउंट नंबर ये आपको तब मिलता है जब आप NPS के लिए रजिस्टर कर रहे होते हैं, तो आपको हमेशा अपना प्रैन नंबर रेडी रखना है। आईपिन अगर आपके पास है तो अच्छा है, अगर आप फर्स्ट टाइम लॉगिन कर रहे हैं तो आप इसमें रीसेट कर सकते हैं पासवर्ड को बहुत ईजिली। जैसे ही आप रीसेट वाले ऑप्शन में जाएंगे, अगर आपने पहले से बनाया हुआ है तो आपको सीक्रेट क्वेश्चन डालना है, कुछ नहीं है तो यूजिंग ओटीपी आपको वापस से अपना प्रैन नंबर डालना है, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ डालना है, आप नया पासवर्ड और पासवर्ड कंफर्म करके आप बहुत ईजिली अपना पासवर्ड यहाँ से जनरेट कर सकते हैं। ओटीपी जनरेट हो जाएगा। जैसे ही ओटीपी जनरेट होगा तो आपको पासवर्ड रीसेट करने के लिए ऑप्शन आ जाएगा वहाँ पे। आपने मान लीजिए एक बार लॉगिन कर दिया। मज़े की बात क्या है कि जैसे ही आपने इसमें लॉगिन किया तो कुछ इस तरीके से आपके अकाउंट का व्यू आपको दिखने लगेगा। यहाँ पे जितनी भी आपकी टोटल वैल्यू है अभी तक की fund value वो दिखने लगेगी। टायर वन अकाउंट में कितना है ये आपको यहाँ पे दिखा रहा है। जब आप टायर टू में सेलेक्ट करेंगे तो उसका दिखाने लगेगा। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि टैक्स सेविंग आपको सिर्फ टायर वन अकाउंट में ही मिलती है, टायर टू अकाउंट में नहीं मिलती। ठीक है, कौन-कौन सी scheme आपने लिया हुआ है, देखिए एसबीआई पेंशन फंड ये यूज़ कर रहे हैं, एलआईसी पेंशन फंड scheme में हर फंड मैनेजमेंट में अलग-अलग इन्होंने डाला हुआ है। टायर वन में होल्डिंग है और कौन-कौन सी scheme ये यूज़ कर रहे हैं उसकी भी डिटेल्स आपको यहाँ पे पूरी मिल जाएगी। अब देखिए इसमें मेन्यू बार में काफ़ी सारी चीज़ें इसमें दिया हुआ है। Home, account details, contribution, scheme आपको चेंज करना है तो आप scheme को चेंज भी कर सकते हैं। ठीक है, PRAN number reset using OTP, अभी पासवर्ड रीसेट करने का तो मैंने आपको बता ही दिया। आप scheme चेंज करना चाहें तो आप scheme भी चेंज कर सकते हैं। scheme आप किसी एक पर्टिकुलर पेंशन फंड के अंदर में कौन-कौन सी scheme ले रहे हैं, मैं उस scheme की बात कर रहा था। एक पेंशन फंड हाउस के अंदर में आपने क्या-क्या scheme लिया हुआ है इसको आपको देखना है। जैसे यहाँ पे एग्जांपल के लिए आप देखिए आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल फंड इन्होंने चुना हुआ है और उसमें ये scheme E, scheme C, scheme G, इन स्कीम्स के बारे में मैं बात कर रहा था क्योंकि हर scheme में अलग-अलग तरीके का एसेट क्लास का एक्सपोजर आपको मिल जाता है। ठीक है, इसके बाद आपको यहाँ पे कॉन्टैक्ट डिटेल, प्रोफाइल सेटिंग में जाके आप अपना पासवर्ड वहाँ से भी चेंज कर सकते हैं। अगर मान लीजिए आपको अपने NPS account में कंट्रीब्यूशन करना है हर साल टैक्स बचाने के लिए, तो ज़रूरी नहीं है कि उसके लिए आपको लॉगिन करना ही पड़े।
आप सिंपली कंट्रीब्यूशन वाला ऑप्शन यहाँ पे सेलेक्ट कीजिए, डेट ऑफ बर्थ डालिए, प्रैन नंबर अपना डालिए ऊपर और नीचे कैप्चा डालिए, वेरीफाई आप प्रैन करेंगे, वेरीफाई होते ही वो आपको पेमेंट गेटवे में ले जाएगा। वहाँ पे आप अपना डेबिट कार्ड, नेट बैंकिंग या जो भी ऑप्शंस उसमें दिए हुए हैं वहाँ के थ्रू बहुत ईजिली अपने ऐप से घर बैठे बैठे आप ईजिली अपने NPS अकाउंट में कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं। आपको कहीं दौड़ने की ज़रूरत नहीं है। I hope this video was useful. अगर आपको फिर भी डाउट होता है you can always contact me. और अगर आपको ऐसा है कि NPS के अकाउंट के बारे में और जानना है, आपको डिटेल्स जानना है, आपको NPS में रजिस्टर करवाना है, we do provide these services, you can always contact us. Thank you very much. This is Ishan Tiwari here signing off. See you next time.